अखगांव पंचायत में पाँच साल के दौरान वर्तमान मुखिया प्रत्याशी कोई भी काम नहीं किए। जमीनी हकीकत जब देखने वहां के नए प्रत्याशी संतोष सिंह चले तो पता चला कहीं लिंक रोड नहीं है तो कहीं आम जनता को राशन नहीं है तो कहीं इंदिरा आवास की भी मोहताज है। तमाम सुविधाओं से वंचित रह गए हैं अखगांव पंचायत की जनता, क्योंकि मुखिया प्रत्याशी पाँच साल के दौरान ना लिंक रोड पर काम किए, ना वहां के हरिजन टोला पर काम किए, ना ही इंदिरा आवास पर काम किए, ना ही राशन कार्ड पर काम किए। अखगांव पंचायत की जनता के बीच गुस्सा है। वर्तमान मुखिया प्रत्याशी के प्रति सच्चाई यह है कि पाँच साल के कार्यकाल के दौरान मुखिया प्रत्याशी इसके बारे में कभी सोचे भी नहीं कि वहां के जो निचले तबके के लोग हैं उनको इंदिरा आवास देना भी है या नहीं। जो भी मुखिया जी कभी ध्यान ही नहीं दिए। अखगांव पंचायत की जनता की हालत बद से बदतर हो गई, क्योंकि तमाम सुविधा से वंचित रह गए हैं। जब इसकी तहकीकात करने नए मुखिया प्रत्याशी सोनिया सिंह अपने क्षेत्र का दौरा की तो पता चला कि पाँच साल के दौरान मुखिया जी कोई भी काम नहीं किए। वहां की जनता की सबसे बड़ी समस्या है कि लिंक रोड नहीं है। अखगांव पंचायत के हरिजन टोला है जिसका लिंक रोड नहीं है। वहां के नल जल पर भी काम नहीं हुआ, नली गली पर काम नहीं हुआ और ना ही ढलाई ही गांव में हुई है। हरिजन टोला के लोगों के बीच में गुस्सा है वर्तमान मुखिया के प्रति और इस बार वर्तमान मुखिया के प्रति उनके अंदर तमाम तरह के आक्रोश है। इस बार अखगांव पंचायत की तमाम जनता प्रत्याशी सोनिया सिंह को नए मुखिया प्रत्याशी के रूप में चुन चुकी है, क्योंकि अखगांव पंचायत की जनता का कहना है कि संतोष सिंह लगातार हमारी समस्या को सुनते आ रहे हैं और हमारी समस्या को हमेशा उठाते रहे हैं। इसके लिए जो भी यथासंभव होता है उस पर काम भी करते हैं। तो इस कारण इस बार वहां की जनता नए मुखिया प्रत्याशी सोनिया सिंह को फुल बहुमत से वोट देकर जिताने का निर्णय ले चुकी है। इस बार अखगांव पंचायत की जनता नए मुखिया प्रत्याशी सोनिया सिंह को फुल बहुमत से वोट देकर जिताना चाहती है।
भयावह स्थिति है जो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस तरह का स्थिति और किस तरह से ये लोग रह रहे होंगे अपने घरों में। ये स्थिति है ठंडी में और गर्मी में कैसे लोग रहते हैं बरसात में। और सोने का जगह जो है आप लोग को दिखा देता हूँ कि यह है जो सोने का जगह है। और अब इनसे बात करते हैं, महिला हैं ये, इनसे कुछ बात करते हैं। आपको इंदिरा आवास, जिसको अभी प्रधानमंत्री आवास योजना कहते हैं, ऐसा कोई लाभ मिला है कि नहीं मिला है?
बतिया हो
<laughs> इंदिरा आवास या उसको अब प्रधानमंत्री आवास योजना कहते हैं, वो आपको लाभ मिला है कि नहीं? राशन कार्ड है?
हाँ राशन कार्ड है।
आ, कोई वृद्धा पेंशन, कोई बूढ़ बूढ़ बुजुर्ग हो?
ना कोई के नहीं
कोई के नहीं मिलल। तो ये लोग बहुत ही गरीब हैं। मुखिया प्रत्याशी सोनिया सिंह जी जो हैं आज अपने जनसंपर्क को बढ़ाते हुए एक घर में और आई हैं और घर का दृश्य आप लोग को दिखा देता हूं मैं, और कुछ बात भी करेंगी इन लोगों से। इधर जाइए सामने जी ना, आप उनके साथ जाइए। और ये घर की स्थिति है और अब इनसे पूछेंगी कुछ सवाल, कुछ सवाल पूछेंगी, पूछो।
बैठ अब ये बात कुर्सी उर्सी बा नहीं के दी और का
क्या आप लोग को इंदिरा आवास का फायदा मिला है?
अभी मिले नहीं तो फायदा कहाँ से मिली?
राशन कार्ड
कुछ नहीं के तीन गो के मिलल है एगो उनकर एगो हमरे एगो लड़की के आ छह परिवार हिया।
और इंदिरा आवास आप लोग का नहीं।
ना अंदर बस नहीं कि कब अभी तो मैं तो रही लड़का करके चले ले
ये करकट चढ़ा के इन लोग रह रहे हैं, बरसात में क्या इन लोग का मुसीबत आता होगा, वो लोग तो यही लोग को झेलना
हाँ,
और यहाँ पर खाना बनैला चूल्हा पर।
पड़ता है।
तो आप लोग देख रहे होंगे कि किस तरह का घर है, किस तरह का व्यवस्था इंदिरा आवास से वंचित है, जिसे प्रधानमंत्री आवास योजना कहते हैं। और अगर सोनिया सिंह जी जीतती हैं तो जितने भी घर घरों की वीडियो बनी है उस घरों पर सबसे पहले काम किया जाएगा, क्योंकि ये दलित दलित लोग का घर है और दलित लोग को इंदिरा आवास का सुविधा नहीं मिल पाया, राशन कार्ड की सुविधा नहीं मिल पाई है। तो हम माननीय प्रधानमंत्री जी से फिर एक बार निहोरा निवेदन करते हैं कि ऐसे जो प्रधानमंत्री आवास योजना है या तो उसको बंद कर दे, नहीं तो दलालों से मुक्त करवा दे। जो ब्लॉक स्तर पे दलाली हो रही है, जिसके कारण ये लोग वंचित हैं, दस बीस हज़ार रुपया कहाँ से दे पाएंगे, तब इनका इंदिरा आवास पास होगा, इनका घर बनेगा।
दस एक हजार पाँच सौ रुपया ला कोई चीज बनावे जाती तो पाँच सौ मांगता तो हमने के नहीं के बात गरीब है ममड़ा के रह जाता।
कहाँ से आप दस हज़ार?
पाँच सौ रुपया रहबे ना करी तो बनी कुछ बनी कोई चीज कहाँ से?
तो इंदिरा आवास में बीस बीस हजार रुपया का घूसखोरी संदेश ब्लॉक में हो रहा है, संदेश पंच संदेश अखगांव पंचायत में हो रहा है।
तब जेकरा भी बा उहे ना दी जेकरा ना नहीं खे तबे ना ऐसन में रहती रही तब हमनियो के देख बना ना लेती।
इनका भी इंदिरा आवास न राशन कार्ड है, तो कृपया इस बार ध्यान दें। है नारायणपुर हरजन टोला, जिसे चमर टोली कहा जाता है, और इनसे पूछते हैं कि इन्हें सरकार द्वारा जो योजना है वो इन्हें मिला है कि नहीं, जिसे कहते हैं हम लोग प्रधानमंत्री आवास योजना और इंदिरा आवास। तो चाची रउरा के प्रधानमंत्री आवास योजना या इंदिरा आवास योजना मिलल बा?
ना हमार नहीं है,
तो इनकी घर की स्थिति हम दिखाते हैं, उनकी घर की स्थिति हम दिखाते हैं कि किस तरह से ये लोग रहते हैं और कैसे रह रहे हैं।
हमार है।
तो ये इनका घर है, इसी में इनका खान पान बनता है और ऐसे ही ये लोग रह बसर गुजर करते हैं। और अगर बरसात आ जाए भगवान के दया दुआ से बरसात में किस तरह का दिक्कत, दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा इन लोगों को, ये तो राम ही जाने। और कोई भी उचित नाली का व्यवस्था इधर से है भी नहीं कि घर से इस आंगन से पानी निकल सके। तो ऐसे गांववाद करने से विकास नहीं होगा। एक जनप्रतिनिधि जिसे मुखिया माना जाता है, ऐसे ही जनप्रतिनिधि को चुना जाए जिससे विकास हो सके। तो धन्यवाद। एक एक घर और ऐसा मिला है जो गांव बाजार के नज़दीक है और इनसे पूछते हैं कि इनको कौन कौन सा लाभ जो मुखिया जी की ओर से मिलने वाला है, मिला है कि नहीं। एक बुआ जी हैं, उनसे कुछ बातें करते हैं। आपको प्रधानमंत्री आवास योजना का कोई लाभ मिला है?
ना, कुछ ना।
राशन कार्ड?
राशन कार्ड नइखे बनल।
वृद्धा पेंशन?
वृद्धा पेंशन एगो मिलला।
वृद्धा पेंशन एक तो मिलता है, लेकिन इंदिरा आवास का कोई भी लाभ आपको नहीं मिला है।
हाँ हाँ मिलल ना नइखे।
और इनका घर यही है, किस तरह से रहते होंगे लोग और कैसे बसर गुजर करते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा ये किस तरह से रहते हैं लोग।
अपन कसहु रहतानी जा।
सब टूटा फटा हुआ है। अगर थोड़ा सा भी भूकंप का झटका आएगा तो शायद कल की सुबह ये लोग देख पाएंगे कि नहीं। और ये तस्वीर देख करके बहुत ही अजीब लग रहा है। और प्रधानमंत्री।